हेलो नमस्ते सची कर अदाब दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त हरदीव दूर हेल्थ केर शो में हमारे सारे देश और विदेश के दर्शकों का बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों आज के अपिसोड में आपको बताएंगे कि अगर आपके बिचेहरे पर धीलापन पढ़ चुका है तो किस परकार उसको आप ठीक कर सकते हैं और अगर जिनके पढ़ने वाला है वो कैसे उसको रोक सकते हैं उसके लिए आपको क्या करना देखिया हमारी एरिपोर्ट तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले पानी जी हां पानी सिहत और तरटर दोनों के लिए भागत जरूरी है जो लोगग पाणी about सेवन kम करते हैं उनकी त्वर्णां मे रूखापन आने के साथ-साथ धीला होने लगती है, जी हाँ, पानी पीना सेहत के लिए बहुत ही जरूरी है, वो चाहे सकिन है, चाहे हमारी बोडी है, जो लोग वेट रड्यूस भी करना चाहते हैं, वो भी पानी जरूर पीए, तो बढ़ते हैं आगे एक बार फिर शुवात करते हैं, पानी सेहत और तवचा दोनों के लिए बहुत जरूरी है, जो लोग पानी का सेवन कम करते हैं, उनकी तवचा में रूखापन आने के साथ-साथ तवचा धीले हुनी लगती है, धिन भर में काम से कम से कम 10-15 गिलास पानी का सेवन जरूर करें, धीरी-धीरे चैरे पर रोनक वापिस आनी शुरू हो जाएगी और तवचा में कसावट भी आने लगेगी, और नबर दो बात करते हैं, एक्सेसाइज की फिट रहने के लिए रुजान एक्सेसाइज जरूरी है, श्रीरी गती विधियो से विशेले परतात आने से ही जब वो बहार निकल जाते हैं, और स बात करते हैं, और बात करते हैं, अब यह थोड़ा सा ध्यान से सुटा, चेहरे को केर की बहुत जादा जरूरत होती है, इससे छुटकरा पाने के लिए समाज करें, यानि कि मसाज करें, हर्बल पेस पैक, सबसे अच्छा है, हर्बल फेस पैक, अलो वीरा तो अच्छा बात करेंगे, और बिलकुल अखीर में हम बात करेंगे, नारियल तेल की, जी हाँ, नारियल तेल आपकी तो चमक भी लाता, और ड्राइनस भी दूर करते हैं, तो दोस्तो आज के एपिसोड में आपको पता चली गया कि अगर आपको भी चहरा धीला पढ़ने लग गया, यानि कि धीला पढ़ चहरे पर दिखाई देना शुरू हो गया है, तो किस परकार आप इसको टाइट कर सकते हैं, उन किन चीजों की जरूर होते हैं, खास कर पान काmpर अानि करते हैं, इसलेकि अला उन कांज इसको बाते हैं, छोड़ ज एक बशेते हैं, झाल होते हैं झाल हूओा झाल हैं, जज देकाल होते हैं